C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय चौदह, गुणनखंडन। पृष्ठ संख्या 235 चौदह दशमलव चार, बहुपद का बहुपद से विभाजन। कोष्ठक में सात एक्स वर्ग जमा चौदह एक्स भाग कोष्ठक में x जमा दो पर विचार कीजिए। हर के साथ कोष्ठक में सात एक्स वर्ग जमा चौदह एक्स के गुणनखंडों की जाँच एवं मिलान करने के लिए पहले इसके गुणनखंड करेंगे। सात एक्स वर्ग जमा चौदह एक्स बराबर है कोष्ठक में सात गुणा एक्स गुणा एक्स जमा कोष्ठक में दो गुणा सात गुणा एक्स बराबर है सात गुणा एक्स गुणा कोष्ठक में x जमा दो बराबर है सात एक्स कोष्ठक में x जमा दो। क्या यह अंश के प्रत्येक पद को हर में दिए द्विपद से भाग देने में कोई सहायता करेगा? अब कोष्ठक में सात एक्स वर्ग जमा चौदह एक्स भाग कोष्ठक में x जमा दो बराबर है सात एक्स वर्ग जमा चौदह एक्स बटा x जमा दो बराबर है सात एक्स कोष्ठक में x जमा दो बटा x जमा दो बराबर है सात एक्स गुणनखंड कोष्ठक में x जमा दो को काटने पर। उदाहरण पंद्रह, चवालीस, कोष्ठक में x की घात चार घटा पाँच x की घात तीन घटा चौबीस x की घात दो को ग्यारह x कोष्ठक में x घटा आठ से भाग दीजिए। हल चवालीस, कोष्ठक में x की घात चार घटा पाँच x की घात तीन घटा चौबीस x की घात दो के गुणनखंड करने पर हमें प्राप्त होता है चवालीस, कोष्ठक में x की घात चार घटा पाँच x की घात तीन घटा चौबीस x की घात दो बराबर है दो गुणा दो गुणा ग्यारह गुणा x वर्ग, कोष्ठक में x वर्ग घटा पाँच एक्स घटा चौबीस, कोष्ठक में से सार्व गुणनखंड x वर्ग बाहर करने पर बराबर है दो गुणा दो गुणा ग्यारह गुणा x वर्ग, कोष्ठक में x वर्ग घटा आठ एक्स जमा तीन एक्स घटा चौबीस बराबर है दो गुणा दो गुणा ग्यारह गुणा x वर्ग, कोष्ठक प्रारंभ x।
कोष्ठक में x घटा आठ जमा तीन कोष्ठक में x घटा आठ कोष्ठक अंत बराबर है दो गुणा दो गुणा ग्यारह गुणा x वर्ग कोष्ठक में x घटा आठ कोष्ठक में x जमा तीन। अतः चवालीस कोष्ठक में x की घात चार घटा पाँच x की घात तीन घटा चौबीस एक्स वर्ग भाग ग्यारह एक्स कोष्ठक में x घटा आठ बराबर है दो गुणा दो गुणा ग्यारह गुणा x गुणा x गुणा कोष्ठक में x जमा तीन गुणा कोष्ठक में x घटा आठ बटा ग्यारह गुणा x गुणा कोष्ठक में x घटा आठ बराबर है दो गुणा दो गुणा x कोष्ठक में x जमा तीन बराबर है चार एक्स कोष्ठक में x जमा तीन। पृष्ठ संख्या 236 उदाहरण 16 z कोष्ठक में पाँच z वर्ग घटा अस्सी को पाँच z कोष्ठक में z जमा चार से भाग दीजिए। हल भाज्य बराबर है z कोष्ठक में पाँच z वर्ग घटा अस्सी बराबर है z कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में पाँच गुणा z वर्ग घटा कोष्ठक में पाँच गुणा सोलह कोष्ठक अंत बराबर है z गुणा पाँच गुणा कोष्ठक में z वर्ग घटा सोलह बराबर है पाँच z गुणा कोष्ठक में z जमा चार कोष्ठक में z घटा चार सार्वसमिका a वर्ग घटा b वर्ग बराबर है कोष्ठक में a जमा b कोष्ठक में a घटा b को प्रयोग करने पर। हम अंश और हर में से सार्वगुणनखंड 11x और कोष्ठक में x घटा आठ को काट देते हैं। इस प्रकार z कोष्ठक में पाँच z वर्ग घटा अस्सी भाग पाँच z कोष्ठक में z जमा चार बराबर है पाँच z कोष्ठक में z घटा चार कोष्ठक में z जमा चार बराबर है पाँच z कोष्ठक में z जमा चार बराबर है कोष्ठक में z घटा चार। प्रश्नावली चौदह दशमलव तीन एक। निम्नलिखित विभाजन कीजिए। एक, अट्ठाईस एक्स की घात चार भाग छप्पन एक्स। दो, घटा छत्तीस वाई की घात तीन भाग नौ वाई वर्ग। तीन, छियासठ पी क्यू वर्ग आर की घात तीन भाग ग्यारह क्यू आर वर्ग। चार, चौंतीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन जेड की घात तीन भाग इक्यावन एक्स वाई वर्ग जेड की घात तीन। पाँच, बारह ए की घात आठ बी की घात आठ भाग कोष्ठक में घटा छः ए की घात छः बी की घात चार।
दो, दिए हुए बहुपद को दिए हुए एक पदी से भाग कीजिए। एक, कोष्ठक में पाँच एक्स वर्ग घटा छः एक्स भाग तीन एक्स। दो, कोष्ठक में तीन वाई की घात आठ घटा चार वाई की घात छः जमा पाँच वाई की घात चार भाग y की घात चार। तीन, आठ, कोष्ठक प्रारंभ, x की घात तीन, y वर्ग z वर्ग जमा x वर्ग y की घात तीन z वर्ग जमा x वर्ग y वर्ग z की घात तीन कोष्ठक अंत भाग चार x वर्ग y वर्ग z वर्ग। चार, कोष्ठक में x की घात तीन जमा दो एक्स वर्ग जमा तीन एक्स भाग दो एक्स। पाँच, कोष्ठक में p की घात तीन q की घात छः घटा p की घात छः q की घात तीन भाग p की घात तीन q की घात तीन। तीन, निम्नलिखित विभाजन कीजिए। एक, कोष्ठक में दस एक्स घटा पच्चीस भाग पाँच। दो, कोष्ठक में दस एक्स घटा पच्चीस भाग कोष्ठक में दो एक्स घटा पाँच। तीन, दस वाई कोष्ठक में छह वाई जमा इक्कीस भाग पाँच कोष्ठक में दो वाई जमा सात। चार, नौ एक्स वर्ग वाई वर्ग कोष्ठक में तीन जेड घटा चौबीस भाग सत्ताईस एक्स वाई कोष्ठक में जेड घटा आठ। पाँच, छियानवे ए बी सी कोष्ठक में तीन ए घटा बारह कोष्ठक में पाँच बी घटा तीस भाग एक सौ चवालीस कोष्ठक में ए घटा चार कोष्ठक में बी घटा छः। निर्देशानुसार भाग कीजिए। एक, पाँच, कोष्ठक में दो एक्स जमा एक, कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच भाग कोष्ठक में दो एक्स जमा एक। दो, छब्बीस एक्स वाई कोष्ठक में एक्स जमा पाँच कोष्ठक में वाई घटा चार भाग तेरह एक्स कोष्ठक में वाई घटा चार। तीन, बावन पी क्यू आर कोष्ठक में पी जमा क्यू कोष्ठक में क्यू जमा आर कोष्ठक में आर जमा पी भाग एक सौ चार पी क्यू कोष्ठक में क्यू जमा आर कोष्ठक में आर जमा पी। चार, बीस कोष्ठक में वाई जमा चार कोष्ठक में वाई वर्ग जमा पाँच वाई जमा तीन भाग पाँच कोष्ठक में वाई जमा चार। पाँच एक्स कोष्ठक में एक्स जमा एक कोष्ठक में एक्स जमा दो कोष्ठक में एक्स जमा तीन भाग एक्स कोष्ठक में एक्स जमा एक। व्यंजक के गुणनखंड कीजिए और निर्देशानुसार भाग दीजिए।
एक, कोष्ठक में y वर्ग जमा सात y जमा दस भाग कोष्ठक में y जमा पाँच। दो, कोष्ठक में m वर्ग घटा चौदह m घटा बत्तीस भाग कोष्ठक में m जमा दो। तीन, कोष्ठक में पाँच p वर्ग घटा पच्चीस p जमा बीस भाग कोष्ठक में p घटा एक। चार चार वाई जेड कोष्ठक में z वर्ग जमा छह z घटा सोलह भाग दो y कोष्ठक में z जमा आठ। पाँच पाँच पी क्यू कोष्ठक में p वर्ग घटा q वर्ग भाग दो p कोष्ठक में p जमा q। छः बारह एक्स वाई कोष्ठक में नौ एक्स वर्ग घटा सोलह वाई वर्ग भाग चार एक्स वाई कोष्ठक में तीन एक्स जमा चार वाई। सात, उनतालीस वाई की घात तीन कोष्ठक में पचास वाई वर्ग घटा अट्ठानवे भाग छब्बीस वाई वर्ग कोष्ठक में पाँच वाई जमा सात। चौदह दशमलव पाँच। क्या आप त्रुटि ज्ञात कर सकते हैं? कार्य यानी टास्क एक एक समीकरण को हल करते समय सरिता निम्नलिखित प्रकार से हल करती है। तीन एक्स जमा एक्स जमा पाँच एक्स बराबर है बहत्तर, अतः आठ एक्स बराबर है बहत्तर और इसलिए x बराबर है बहत्तर बटा आठ बराबर है नौ। उसने कहाँ त्रुटि की है? सही उत्तर ज्ञात कीजिए। किसी पद के गुणांक एक को प्रायः दर्शाया नहीं जाता है, परंतु समान पदों को जोड़ते समय हम इसे योग में सम्मिलित करते हैं। पृष्ठ संख्या दो सौ सैंतीस, कार्य यानी टास्क दो। अप्पू ने यह किया, x बराबर है घटा तीन, पाँच एक्स बराबर है पाँच, घटा तीन बराबर है दो। क्या उसकी प्रक्रिया सही है? यदि नहीं तो इसे सही कीजिए। एक ऋणात्मक मान रखते समय कोष्ठकों का प्रयोग करना याद रखें। कार्य यानी टास्क तीन, नम्रता और सलमा ने बीजीय व्यंजकों का गुणा निम्नलिखित प्रकारों से किया। बाईं तरफ़ नम्रता के हल हैं, दाईं तरफ़ सलमा के हल हैं। ए, तीन कोष्ठक में x घटा चार बराबर है तीन एक्स घटा चार, तीन कोष्ठक में x घटा चार बराबर है तीन एक्स घटा बारह। याद रखिए, जब आप कोष्ठकों में बंद किसी व्यंजक को उसके बाहर लिखे अचर या चर से गुणा करते हैं तो व्यंजक के प्रत्येक पद से उस अचर या चर को गुणा किया जाता है।
बी, कोष्ठक में दो एक्स का वर्ग बराबर है दो एक्स वर्ग, कोष्ठक में दो एक्स का वर्ग बराबर है चार एक्स वर्ग। याद रखिए, आप किसी एक पदी का वर्ग करते हैं तो संख्यात्मक गुणांक और प्रत्येक गुणनखंड का वर्ग किया जाता है। सी, कोष्ठक में दो ए घटा तीन, कोष्ठक में ए जमा दो बराबर है दो ए वर्ग घटा छह, कोष्ठक में दो ए घटा तीन, कोष्ठक में ए जमा दो बराबर है दो ए वर्ग जमा ए घटा छह। कोई भी सूत्र प्रयोग करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि क्या वह सूत्र वास्तव में प्रयोग किया जा सकता है। डी, कोष्ठक में x जमा आठ का वर्ग बराबर है x वर्ग जमा चौसठ, कोष्ठक में x जमा आठ का वर्ग बराबर है x वर्ग जमा सोलह एक्स जमा चौसठ। ई, कोष्ठक में x घटा पांच का वर्ग बराबर है x वर्ग घटा पच्चीस, कोष्ठक में x घटा पांच का वर्ग बराबर है x वर्ग घटा दस एक्स जमा पच्चीस। क्या नम्रता और सलमा द्वारा किए गए गुणन सही हैं? कारण सहित अपने उत्तर दीजिए। कार्य यानी टास्क चार, जोसेफ ने एक विभाजन इस प्रकार किया, ए जमा पांच बटा पांच बराबर है ए जमा एक। उसके मित्र शिरीष ने यह विभाजन इस प्रकार किया, ए जमा पांच बटा पांच बराबर है ए। उसके अन्य मित्र सुमन ने इस प्रकार किया, ए जमा पांच बटा पांच बराबर है ए बटा पांच जमा एक। किसने विभाजन सही किया, किसने विभाजन गलत विधि से किया और क्यों? एक बहुपद को एक पदी से भाग देते समय हम अंश के बहुपद के प्रत्येक पद को हर में दिए एक पदी से भाग देते हैं। कुछ मनोरंजन। अतुल सदैव अलग तरीके से सोचता है। वह सुमति अध्यापिका से पूछता है, यदि आप जो कुछ कहती हैं वह सत्य है तो मैं चौसठ बटा सोलह बराबर है चार बटा एक बराबर है चार के लिए सही उत्तर क्यों प्राप्त कर रहा हूं? अध्यापिका स्पष्ट करती है, ऐसा इसलिए है कि चौसठ बराबर है सोलह गुणा चार तथा चौसठ बटा सोलह बराबर है सोलह गुणा चार बटा सोलह गुणा एक बराबर है चार बटा एक। वस्तुतः हम सार्वगुणनखंड सोलह को काटते हैं, छह को नहीं, जैसा कि आप समझ सकते हैं। वास्तव में छह ना तो चौसठ का और ना ही सोलह का गुणनखंड है। अध्यापिका आगे कहती है, साथ ही छह सौ चौसठ बटा एक सौ छियासठ बराबर है चार बटा एक, छह हजार छह सौ चौसठ बटा एक हजार छह सौ छियासठ बराबर है चार बटा एक इत्यादि भी हैं। क्या यह रोचक नहीं है? क्या आप चौसठ बटा सोलह के प्रकार के कुछ अन्य उदाहरण ज्ञात करने में अतुल की सहायता कर सकते हैं? पृष्ठ संख्या 238 प्रश्नावली चौदह दशमलव चार। निम्नलिखित गणितीय कथनों में त्रुटि ज्ञात करके उसे सही कीजिए। एक, चार, कोष्ठक में x घटा पाँच बराबर है चार एक्स घटा पाँच। दो, x कोष्ठक में तीन एक्स जमा दो बराबर है तीन एक्स वर्ग जमा दो। तीन, दो एक्स जमा तीन वाई बराबर है पाँच एक्स वाई। चार, एक्स जमा दो एक्स जमा तीन एक्स बराबर है पाँच एक्स। पाँच पाँच वाई जमा दो वाई जमा वाई घटा सात वाई बराबर है शून्य। छ तीन एक्स जमा दो एक्स बराबर है पाँच एक्स वर्ग। सात, कोष्ठक में दो एक्स का वर्ग जमा चार, कोष्ठक में दो एक्स जमा सात बराबर है दो एक्स वर्ग जमा आठ एक्स जमा सात। आठ, कोष्ठक में दो एक्स का वर्ग जमा पाँच एक्स बराबर है चार एक्स जमा पाँच एक्स बराबर है नौ एक्स। नौ, कोष्ठक में तीन एक्स जमा दो का वर्ग बराबर है तीन एक्स वर्ग जमा छह एक्स जमा चार। दस, एक्स बराबर है घटा तीन प्रतिस्थापित करने पर प्राप्त होता है। ए, एक्स वर्ग जमा पाँच एक्स जमा चार से घटा तीन का वर्ग जमा पाँच कोष्ठक में घटा तीन जमा चार बराबर है नौ जमा दो जमा चार बराबर है पंद्रह प्राप्त होता है। बी, एक्स वर्ग घटा पाँच एक्स जमा चार से कोष्ठक में घटा तीन का वर्ग घटा पाँच कोष्ठक में घटा तीन जमा चार बराबर है नौ घटा पंद्रह जमा चार बराबर है घटा दो प्राप्त होता है। सी, एक्स वर्ग जमा पाँच एक्स से कोष्ठक में घटा तीन का वर्ग जमा पाँच कोष्ठक में घटा तीन बराबर है घटा नौ घटा पंद्रह बराबर है घटा चौबीस प्राप्त होता है। ग्यारह कोष्ठक में y घटा तीन का वर्ग बराबर है y वर्ग घटा नौ। बारह कोष्ठक में z जमा पाँच का वर्ग बराबर है z वर्ग जमा पच्चीस। तेरह कोष्ठक में दो ए जमा तीन बी कोष्ठक में a घटा b बराबर है दो ए वर्ग घटा तीन बी वर्ग। चौदह कोष्ठक में a जमा चार कोष्ठक में a जमा दो बराबर है a वर्ग जमा आठ। पंद्रह कोष्ठक में a घटा चार कोष्ठक में a घटा दो बराबर है a वर्ग घटा आठ। सोलह तीन एक्स वर्ग बटा तीन एक्स वर्ग बराबर है शून्य। सत्रह तीन एक्स वर्ग जमा एक बटा तीन एक्स वर्ग बराबर है एक जमा एक बराबर है दो।
अट्ठारह, तीन एक्स बटा तीन एक्स जमा दो बराबर है एक बटा दो। उन्नीस, तीन बटा चार एक्स जमा तीन बराबर है एक बटा चार एक्स। बीस, चार एक्स जमा पाँच बटा चार एक्स बराबर है पाँच। इक्कीस, सात एक्स जमा पाँच बटा पाँच बराबर है सात एक्स। हमने क्या चर्चा की? एक, जब हम किसी व्यंजक का गुणनखंड करते हैं तो हम उसे गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखते हैं। ये गुणनखंड संख्याएँ बीजीय चर या बीजीय व्यंजक हो सकते हैं। दो, एक अखंडनीय गुणनखंड वह गुणनखंड है जिसे और आगे गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता है। तीन, किसी व्यंजक का गुणनखंड करने की एक क्रमबद्ध विधि सार्वगुणनखंड विधि है। इस विधि के तीन चरण होते हैं। एक, व्यंजक के प्रत्येक पद को अखंडनीय गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखिए। दो, सार्वगुणनखंडों का पता लगाइए और उन्हें अलग कर लीजिए। तीन, प्रत्येक पद में शेष गुणनखंडों को बंटन नियम के अनुसार संयोजित कीजिए। चार, कभी-कभी एक दिए हुए व्यंजक के सभी पदों में एक सार्वगुणनखंड नहीं होता है, परंतु इन पदों के कुछ समूह इस प्रकार बनाए जा सकते हैं कि प्रत्येक समूह के सभी पदों में एक सार्वगुणनखंड होता है। जब हम ऐसा करते हैं तो सभी समूहों में एक सार्वगुणनखंड प्रकट हो जाता है, जिससे हम व्यंजक के गुणनखंड प्राप्त कर लेते हैं। यह विधि पुनः समूहन विधि कहलाती है। पांच, पुनः समूहन द्वारा गुणनखंडन में यह याद रखना चाहिए कि व्यंजक के पदों के प्रत्येक पुनः समूहन पुनः व्यवस्था से गुणनखंड प्राप्त नहीं होता है। हमें व्यंजक को समझना चाहिए तथा प्रयास और भूल विधि से वांछित पुनः समूहन प्राप्त करना चाहिए। पृष्ठ संख्या दो सौ उनतालीस। छह, गुणनखंडन किए जा सकने वाले व्यंजकों में से अनेक ए वर्ग जमा दो ए बी जमा बी वर्ग, ए वर्ग घटा दो ए बी जमा बी वर्ग, ए वर्ग घटा बी वर्ग और एक्स वर्ग जमा कोष्ठक में ए जमा बी जमा ए बी के रूप के होते हैं या उन्हें इस रूप में बदला जा सकता है। इन व्यंजकों के गुणनखंड अध्याय नौ में दी हुई निम्नलिखित सर्वसमिकाओं एक, दो, तीन और चार से ज्ञात किए जा सकते हैं।
ए वर्ग जमा दो ए बी जमा बी वर्ग बराबर है कोष्ठक में ए जमा बी का वर्ग। ए वर्ग घटा दो ए बी जमा बी वर्ग बराबर है कोष्ठक में ए घटा बी का वर्ग। ए वर्ग घटा बी वर्ग बराबर है कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में ए घटा बी। एक्स वर्ग जमा कोष्ठक में ए जमा बी, एक्स जमा ए बी बराबर है कोष्ठक में एक्स जमा ए, कोष्ठक में एक्स जमा बी। सात, उन व्यंजकों में जिनके गुणनखंड कोष्ठक में x जमा ए, कोष्ठक में x जमा बी के प्रकार के हैं, याद रखना चाहिए कि संख्यात्मक यानी अचर पद से ए बी प्राप्त होता है। इसके गुणनखंडों ए और बी को इस प्रकार चुनना चाहिए कि चिन्ह को ध्यान में रखते हुए इनका योग x के गुणांक के बराबर हो। आठ, हम जानते हैं कि संख्याओं की स्थिति में विभाजन गुणा की प्रतिलोम संक्रिया होती है। यही बात बीजीय व्यंजकों के विभाजन के लिए भी लागू रहती है। नौ, एक बहुपद को एक एक पदी से विभाजन की स्थिति में हम या तो विभाजन बहुपद के प्रत्येक पद को उस एक पदी से भाग देकर कर सकते हैं या सार्वगुणनखंड विधि से कर सकते हैं। दस, एक बहुपद को एक बहुपद से विभाजन की स्थिति में हम भाज्य बहुपद के प्रत्येक पद को भाजक बहुपद से भाग देकर विभाजन नहीं कर सकते। इसके स्थान पर हम प्रत्येक बहुपद के गुणनखंड करते हैं और इनमें सार्वगुणनखंडों को काट लेते हैं। ग्यारह, इस अध्याय में पढ़े गए बीजीय व्यंजकों के विभाजनों की स्थिति से हमें भाज्य बराबर है भाजक गुणा भागफल प्राप्त होगा, परंतु व्यापक रूप में यह संबंध निम्नलिखित है। भाज्य बराबर है भाजक गुणा भागफल जमा शेषफल। इस प्रकार इस अध्याय में हमने केवल उन विभाजनों की चर्चा की है जिनमें शेषफल शून्य है। बारह, बीजीय प्रश्नों को हल करते समय विद्यार्थी अनेक प्रकार की त्रुटियाँ करते हैं। आपको ऐसी त्रुटियाँ करने से बचना चाहिए। पृष्ठ संख्या 240। नोट: यह पृष्ठ खाली है। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.